सुबह सुबह नाश्ते में कुछ हेल्दी बनाना है तो आप इस sevai upma की रेसिपी को ज़रूर बनाएं। बहुत सारी सब्जियों के साथ कम तेल में और ये सुपर हेल्दी नाश्ता आप बना सकते हैं, जो कि बच्चों को भी बहुत पसंद आता है और टिफ़िन के लिए ना ये एकदम परफेक्ट डिश है। तो मेरी तो ये बहुत ही पसंदीदा डिश है और मैं चाहती हूँ कि आप भी इस रेसिपी को ट्राई करें और ट्राई करने के बाद पसंद आए तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें।
तो चलिए आज की हेल्दी और टेस्टी रेसिपी शुरू करते हैं।
तो इसे बनाने के लिए हम एक पैन में 1 cup vermicelli यानी सेवई ले लेंगे। सेवई जो है वो मार्केट में भुना हुआ मिलता है और कच्चा भी मिलता है। तो यहाँ पे मैंने ये कच्चा लिया है, तो हम इसे 2 से 3 मिनट के लिए ऐसे धीमी आंच पे भून लेंगे। जब इसका कलर चेंज हो जाएगा, ये देखिए जब हम खीर बनाते हैं तो ऐसे भूनते हैं ना, वहाँ पे हमें घी में सेकना रहता है, आपको यहाँ पे प्लेन ही सेकना है। तो सेवई को आप चाहिए तो ऐसे भून के डब्बे में रख दें और जब भी आपको ये नाश्ता बनाना है तो सब्जियाँ भून के उसमें डाल दें। तो यहाँ पे मैंने इसे भून लिया है। अब हम क्या करेंगे, पैन में डाल देंगे 2 चम्मच तेल। बहुत ही कम तेल का इस्तेमाल करना है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे जीरा। तो यहाँ पे आधी छोटी चम्मच जीरा डाल दें, साथ में ही हम इसमें आधी छोटी चम्मच राई या सरसों डाल देंगे। करी पत्ता डाल दें और 3 हरी मिर्च ऐसे चीरा लगा के डाल दें। इन सबको अच्छे से पका लें। इसके बाद हम इसमें 1/4 cup बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। प्याज को आपको 2 से 3 मिनट तक भून लेना है। जैसे ही प्याज का कलर चेंज हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे बाकी की सब्जियां। सेवई के इस उपमा में आप बहुत सारी सब्जियां डाल सकते हैं, जैसे कि आप इसमें गाजर डाल सकते हैं, बीन्स डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे 1/4 cup गाजर लिया है, 1/4 cup French beans लिया है। इसके साथ हम इसमें हरा मटर ले लेंगे, शिमला मिर्च ले लेंगे और यहाँ पे आधा cup टमाटर ले लेंगे। टमाटर का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा करना है। आप इसमें ब्रोकली डाल सकते हैं, आप इसमें चाहिए तो आलू डाल सकते हैं। तो यहाँ पे सब्जियों को अच्छे से मिला दें और उसके बाद 3 मिनट तक पकने दें। यहाँ पे आप चाहिए तो पैन को कवर कर सकते हैं। जैसे ही सब्जियाँ थोड़ी सॉफ्ट हो जाएंगी, ये देखिए, तभी हमें इसमें मसाले डालने हैं। तो आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल दें, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधी छोटी चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच Garam masala पाउडर। मसाला डालने से ये उपमा बहुत ही टेस्टी लगता है, लेकिन मसाले की क्वांटिटी कम रखनी है आपको, इस बात का ध्यान रखना है, क्योंकि हम ये नाश्ते के लिए बना रहे हैं तो मसाला कम इस्तेमाल करें और बच्चों के लिए बना रहे हैं तो बिना मसाला का भी बना सकते हैं। अब हम इसमें ये भुना हुआ सेवई डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला देंगे। जैसे ही सब्जियां सेवई के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएंगी हम इसमें डाल देंगे पानी। तो यहाँ पे पानी आपको 2 गुना इस्तेमाल करना है। जिस बर्तन से आप सेवई का मेज़रमेंट कर रहे हैं उसी बर्तन से दोगुना यानी 2 cup पानी डालना है। तो मैंने यहाँ पे 1 cup सेवई लिया था, तो पानी हमें कितना दोगुना यूज़ करना है। तो यहाँ पे ये 1 cup पानी डाला मैंने और इसके साथ 1 cup और पानी डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे नमक। तो यहाँ पे स्वाद के अनुसार या फिर 2 छोटे चम्मच नमक डाल दें और इसे अच्छे से मिला दें।
अब हम इसे ढक के पकाएँगे ताकि सेवई जो है वो पक जाए, पानी को एब्जॉर्ब कर ले। तो यहाँ पे पैन को कवर कर दे और मीडियम फ्लेम पे घड़ी देख के तीन मिनट आप इसे पकने दें। तीन मिनट बाद हम पैन का ढक्कन हटाएँगे तो यहाँ पे देखिए सेवई जो है वो पकने लगा है और पानी भी ड्राई होने लगा है। तो हमें यहाँ पे क्या करना है कि इसे वापस धीमी आंच पे तीन मिनट और पकाना है। तो गैस का फ्लेम धीमा कर दे और तीन मिनट और पकाएँ। तीन मिनट बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे सेवई जो है वो पानी को पूरी अच्छी तरह एब्जॉर्ब कर लिया है और यहाँ पे उपमा जो है वो पूरा ड्राई हो चुका है, सेवई भी अच्छे से पक गई है। तो यहाँ पे हमें गैस को बंद करना है और उसके बाद इसे सर्व कर लेना है। आप इसमें नींबू का रस भी डाल सकते हैं। नींबू का रस डालना है तो गैस बंद करने के बाद मिलाएँ और इससे उपमा जो है वो बहुत खिले-खिले भी हो जाते हैं। तो यहाँ पे जैसे-जैसे ये ठंडा होगा ना, सारी सेवई जो है वो पूरे नूडल्स टाइप अलग होने लगते हैं। तो ये हमारा बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार हेल्दी नाश्ता बनके तैयार है। आप इस sevai upma की रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाएं, ये उपमा आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा। दिखने में ये डिश जितनी खूबसूरत लगती है, बनाना उतना ही आसान और स्वाद में उससे भी ज़्यादा अच्छा। तो आप इस हेल्दी नाश्ते की रेसिपी को ज़रूर बनाएँ और ट्राई करने के बाद मुझे ज़रूर बताएँ कि ये डिश आपको कैसी लगी।